वेलकम दोस्तों, मैं sahabaj. आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आपको सिखाने वाले हैं कि पानी के मोटर के अंदर हीट मास्टर या फिर आप बोलो ऑटो कट किस तरह से लगाया जाता है, जिसके ज़रिए दोस्तों आपका मोटर तब भी ओवर हीट होगा, आपका मोटर अपने आप से बंद हो जाएगा और नार्मल टेम्परेचर होने पर वापस से चलने लगेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये मेरे पास हीट मास्टर है, इसे हम इस पानी की मोटर के अंदर लगाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमारी मोटर से जब हम कनेक्शन करेंगे तो चार वायर निकल कर आते हैं। यहाँ पर दो रनिंग कॉयल के वायर हैं, दो स्टार्टिंग कॉयल के वायर हैं। आप हीट मास्टर तब भी लगाते हो तो सबसे पहले आपको बनाना होता है कॉमन वायर। अभी आपके बीच में ये होगा कि हम कॉमन वायर तो बना लेंगे, लेकिन क्या कंफर्म है कि मोटर सीधा ही चलेगा। तो मैं आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसके ज़रिए आपका मोटर सीधा ही चलेगा। सबसे पहले आपको दोस्तों समझना होगा, जैसा कि दोस्तों हमारे पास हमारे दो हाथ हैं, अपने तरफ मोटर को करके ये तो हम हो गया हमारा लेफ्ट हैंड साइड और ये राइट हैंड साइड। अब यहाँ पर दोस्तों जब हम कॉमन वायर बनाएंगे तो आपको करना क्या है, इन सिरों को थोड़ा समझना होगा। जैसा कि दोस्तों ये तो हो गया हमारा मोटर का कनेक्शन साइड। यहाँ पर दोस्तों हमारे मोटर से चार वायर निकल कर आए। हमें करना क्या है, हमारे एक उल्टे हाथ में हमने रनिंग का कोई भी एक वायर पकड़ना है। जैसे कि रनिंग कॉयल से निकलता है एक ये वाला, एक ये वाला, आप कोई सा भी एक चूज़ कर लीजिए। जैसा मान लीजिए मैंने ये किया, इससे जस्ट नेक्स्ट अगला वाला जो आपके सीधे हाथ में वायर आता है, यहाँ पर अगला वाला ये आया हमारी स्टार्टिंग कॉयल का, इन दोनों को हमें एक जगह कर देना है। अब दोस्तों ये हो गया हमारा कॉमन वायर। और दोस्तों कंफर्म है कि आपका मोटर सीधा चलेगा, लेकिन आपको करना क्या है, जो भी आपके मोटर से जितने भी इनर वायर निकलते हैं वो सभी आपके सीधे हाथ की तरफ आने चाहिए। तो ये हो गया हमारा दोस्तों कॉमन वायर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमने कॉमन वायर बनाया है इसके ऊपर दोस्तों स्लीव पाइप हम डालेंगे। अब यहाँ पर आप जीरो नंबर स्लीव पाइप भी डाल सकते हो या फिर एक नंबर स्लीव पाइप भी। दोनों वायर्स के ऊपर आपको ये स्लीव पाइप डालकर कंप्लीट कर लेना है। देखिए जैसे कि हमने ये कर लिया है, इसके बाद ये दोनों वायर्स ही हमें एक साथ जोड़ देने हैं, यानी कि एक जगह ही इन्हें हमें रखना है, ज्वाइंट करना है। उससे पहले हम क्या करेंगे, इसके ऊपर जो इंसुलिन होता है उसे रिमूव करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप चाहें तो इंसुलिन रिमूवर केमिकल भी आता है, वो भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इस तरह से कैंची से, रेगमाल से रगड़कर इसे दूर कर सकते हैं, ताकि जो भी हमारा जॉइंट है वो प्रॉपरली हो सके। अभी आपको करना क्या है, हीट मास्टर लेना है। हो सकता है आपकी भाषा में इसे आप ऑटो कट बोलें। इसके दो सिरे निकलते हैं, किसी भी एक सिरे को आपको जो ये हमने कॉमन वायर बनाया है इसके साथ में दोस्तों प्रॉपरली ज्वाइंट कर देना है, अच्छे से टाइट से ज्वाइंट करें। इससे अगला दोस्तों आपको चार फ्लेक्सिबल वायर लेनी है, दो रेड हैं, दो ब्लैक हैं। जो हमारी दोनों रेड वायर हैं वो हमारी इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई के लिए होंगी और जो ब्लैक हैं वो capacitor के लिए होंगी। तो हम सबसे पहले एक रेड वायर लेते हैं और जो हमारे हीट मास्टर यानी कि ऑटो कट का जो दूसरा सिरा है उसके साथ प्रॉपरली से ज्वाइंट कर देते हैं।
ये हमने ज्वाइंट कर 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 दिया कंप्लीट। इसके बाद हमें एक रेड वायर लेनी है और एक ब्लैक वायर लेनी है और दोनों को एक साथ में ज्वाइंट कर देना है। अभी दोस्तों आप इन दोनों वायर्स को एक जगह कर दोगे, रेड और ब्लैक को। अभी हमारे पास एक रनिंग का एक फाइनल एक वायर बचा है, एक तो हमने कॉमन वायर में यूज़ ले लिया, एक इसके सामने हमारे पास एक रनिंग की वायर बची हुई है, ये वाली। इसके साथ में हमें ये रेड और ब्लैक वायर मिक्स में ज्वाइंट करना है। फाइनली हमारे पास एक ब्लैक वायर बची, ये हमें जो कि स्टार्टिंग कॉइल से एक वायर बचा है, इसके साथ में ज्वाइंट करनी है। तो चलिए दोस्तों इन पर हम स्लीव पाइप डालते हैं और ज्वाइंट कर कर करते हैं कंप्लीट। जैसा कि ये रेड और ब्लैक है, ये कि मैं रनिंग वायर के साथ में ज्वाइंट कर देता हूँ इसके साथ में। अभी आपको फाइनली जो ब्लैक वायर है वो तो capacitor के साथ में लगानी है और रेड है जो कि डायरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी में लगाना है, सिंपल सा है। ये तो हमने कर दिया रनिंग वायर के साथ में ज्वाइंट, और जो ब्लैक है उसे हम स्टार्टिंग का जो ये वायर बचा है इसके साथ में कंप्लीट ज्वाइंट कर देते हैं। तो फिलहाल दोस्तों हमारे ऑलमोस्ट सभी ज्वाइंट होकर हो गई कंप्लीट। इसके बाद हमें सभी जितने भी हमारे ज्वाइंट्स हुए हैं सभी पर स्लीव पाइप आपको डालकर कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पर हमारे चार ज्वाइंट्स हुए हैं, सभी पर आपको स्लीव पाइप डाल लेना है। तीन नंबर स्लीव पाइप आए चाहे चार नंबर आए, सभी पर डाल लेना है। इतना डालना है कि जो हमारा ज्वाइंट्स है वो प्रॉपरली कवर हो सके। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको सिखाया कि Heat Master या Auto cut कैसे लगाते हैं। बाकी आपको जो बेसिक कनेक्शन सीखने हैं तो उस वीडियो मैंने बनाया हुआ है, उस वीडियो को आप देखना चाहते हो तो आई बटन पर आप लिंक देख पा रहे हो, इससे विजिट करके आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। अब जैसा कि दोस्तों हमने यहाँ पर स्लीव पाइप डालकर कंप्लीट किया, बाकी दो वायर हमारे पास बचे हैं, इन दोनों पर भी हम स्लीव पाइप डालकर कंप्लीट कर देते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप अच्छे से ख्याल रखें कि जो आपका ज्वाइंट है वो लीक ना हो और प्रॉपरली ही स्लीव पाइप से कवर हो पाए। इसके बाद ये होल दिया हुआ है, इस होल से हम इन चारों वायर्स को बाहर निकाल लेते हैं। और जो Heat Master है ना, जो ये Auto cut है, ये हमें कॉइल के बीच में छिपाना है ताकि जो कि ये प्रॉपरली हीटिंग पर मोटर को रोक सके। जैसे कि मैं इस कॉइल के बीच में, रनिंग कॉइल के बीच में थोड़ा अच्छे से गैप बना लेता हूँ इसमें, और इसके बीच में इस Heat Master को अच्छे से घुसा देते हैं, यानी कि जो कि जो ये Heat Master है ये प्रॉपरली इसकी हीटिंग को रीड कर सके। दोस्तों आपको कभी भी जो Heat Master है यानी कि ये Auto cut है वो कभी भी स्टार्टिंग कॉइल में नहीं लगाना है, कॉमन वायर बनाकर रनिंग कॉइल में ही लगाना है। ये थी आसान प्रोसेस Auto cut लगाने की। बाकी आपको मोटर को सिलाई कर कर कंप्लीट कर देना है। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो मैंने मोटर का सिलाई कर कर कंप्लीट कर दिया है और यहाँ पर मैंने मोटर को जोड़ दिया है एक एम्पियर मीटर से। अभी दोस्तों मैं इसे बहुत ज़्यादा हीट करने वाला हूँ और देखते हैं दोस्तों कि मोटर हमारा Auto cut होता है या नहीं होता है। जैसा कि दोस्तों मैंने इसमें इलेक्ट्रिसिटी लगा दिया है और आप देख पा रहे हो ये मोटर तकरीबन इस पोजीशन में 10 एम्पियर ले रही है। अभी इसे थोड़ा गर्म होने देते हैं और देखते हैं कि मोटर बंद होता है या नहीं होता है। अगर दोस्तों हमारा मोटर बंद हुआ तो एम्पियर ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों थोड़ा वेट करते हैं और मोटर को फुली हीट होने देते हैं।
जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो मैं मोटर को इतना हीट कर रहा हूँ कि धुएं निकलने लगे हैं। तो आप देख सकते हो Auto cut से मोटर बंद हो गया। तो दोस्तों ये था आसान प्रोसेस। पसंद आई तो लाइक करना वीडियो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब और भैया बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ में। Thank you.